अस्वालेकूम मैं यूट्योफ फैमली कैसे हैं आप उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगी तो फ्रेंस आज मैं आपके साथ शेर कर रही हूँ सर्दियों में खाये जाने वाले आलू बत्वे के पराठे मैं अपने घर में किस तरह से बनाती हूँ वही आज मैं आपके पिर शेर करते हैं तो देखें मैंने ले लिया है मिक्सी कजाड़ और एक पीस में डाल दूंगी अधरक का और 6-7 में लसन की कलिया ले ले ली है और अब मैं इसको दर-दरा पीस लोगी यह देखे इस तरह से और देखें मैंने बत्वे को अचिसे दोकर अभा लिया था एक देखें लिम्हारा अच्छे से पीस चुका है तो इस तरह से पीस लिया है मैंने ए जर्थ निवान्य नाधि चल्क पेष्टे श्टे कर लिया ए अब यह जो हमारा जो निवारा पेस्ट है कि अँद्र कर देंगे और अब बारे आती है मैं डाल रही हूं रूह में कालर नमख चात रेंगे और आधा चमच में डाले हूं आधायमाच चाट चात घिरम नमासाला junto जीरा इस अज्वड़े हैं तो हमने अच्छे से इसको mix कर लिया है, तो चली बनाना शुरूर करते हैं, पराठा, तो देखे, मैंने दो इस तरह से रोटी बेल ली है, पतली-पतली ही रखी है मैंने, आप चाहें तो single भी बना सकते हैं, तो हम इसे चमच की help से इसे अच्छे से फिला देंगे, और इसमें सुखा अठा लगा के बेल लेंगे, हलके हाँ से, मेरे चैनल पर फ्रेंस बत्वे की कचोरी भी है, और मैंने एक दूसरी तरीके से भी बत्वे के पराठे बनाने बताए हैं, मेरे चैनल पर अपलोड है, अगर आपने नहीं देखा है, तो वोच जरूर कर लीजेग मैं आई बटन पर लगा दूँगी, तो हलके हाँ से मैं इसको बेल रही हूँ, आप देख सकते हैं, तो मैंने गेस पर पैन रख दिया था, पैन हमारा अच्छे से गरम हो चुका है, तो हम अब इसको अलट पलट करकर, गी लगा कर अच्छे से सेक लेंगे, तो फ्रेंस बर्तवे के पराठी हो गए है तयार, तो चलिए मैं आपको सर्फ करके दिखाती हूँ, तो ये देखिए मैं आपको खोल कर दिखा रही हूँ, चारो तरफ से अच्छे से फैले हैं, तो आप इसको चेटनी के साथ, धाई के साथ, इंजोई कर सकते हैं, सर्दियों में बहुत ही जादा खाये जाते हैं, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी यूसफूल लगी हो, तो वीडियो को लाइक कीजेगा, अगर आप मेरे चैनल पी न्यू है, सब्सक्राइब कीजेगा, और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, मि बिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, बाइ बाइ फ्रेंद्स